हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं variation of acceleration due to gravity with depth के बारे में। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। इसमें सबसे पहले सेम चीज हम कंसिडर करेंगे Earth to be a spherical body of mass m and radius r। तो हमने ले लिया radius r, mass m Earth का। अब अर्थ के सरफेस पे ए पॉइंट पे हमें पता है what is the relation between acceleration due to gravity and gravitational constant. तो g is G M by R square. तो अर्थ के सरफेस पे हमारे पास acceleration due to gravity कितनी होगी, G M by R square होगी, जिसको हमने निकाला भी था कि वो क्यों 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के इक्वल होती है जब हम वैल्यूज पुट करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास अगर हम बोल रहे हैं earth spherical body of radius r and mass m, हमने एक depth पे, मतलब हमने थोड़ी सी खुदाई की, हमने एक पॉइंट लिया बी, हमने वहां पे एक ऑब्जेक्ट रखा है जिसका mass है स्मॉल mass m। तो हमें यहाँ पे वेरिएशन बतानी है कि यहाँ पे अगर acceleration due to gravity g है तो यहाँ कितना चेंज आएगा। तो वो जी डैश हमें बतानी है कि कितना चेंज आने वाला है। तो हमने कंसिडर किया कि मान लो हमारे पास एक बॉडी है जिसका mass है m। अब हमने ये भी पढ़ा है कि अगर हमारे पास अर्थ के सरफेस पे कोई एक ऑब्जेक्ट पड़ा होता है जिसका mass m है, तो ये अर्थ उसको फोर्स लगाती है, फोर्स ऑफ gravity लगाती है। तो means using Newton second law वो हमारे पास किसके इक्वल होती है, उसके weight के इक्वल होती है। तो ये जो फोर्स लगाएगा वो कितनी होगी, एम जी, अगर यहाँ पे gravity है जी डैश तो वो हो जाएगी M G dash, which is further equivalent to, दोनों के मासेस हैं तो दोनों के बीच में कैसी फोर्स लगेगी, ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगी। तो वहीं से सेम हमारे पास रिलेशन आ जाता है कि this M G dash is equal to g. अब यहाँ पे ये आ गया small mass m, distance is r का स्क्वायर। अब क्योंकि अर्थ, पहले तो हमने ये पॉइंट कंसिडर किया था, अर्थ क्या थी, spherical body of radius r mass m. अब हम क्या ले रहे हैं, हम बोल रहे हैं कि जो हमारा ऑब्जेक्ट है जिसका mass m है, स्मॉल mass m, वो किस पॉइंट पे है, बी पॉइंट पे है। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे ये जो रेड पोर्शन है हम दिखा रहे हैं, अब इतना जो पोर्शन है हमारे पास एक वो स्फेरिकल बॉडी कंसिडर होगी। मीन्स अब जो mass है इस बॉडी का, ब्लैक वाले पोर्शन का mass था m, अब हमारे पास ये वाला जो पोर्शन है इसका जो इफेक्ट हो गया हमारे पास वो खत्म हो गया।
ऑब्जेक्ट कहाँ लाई कर रहा है? बी पॉइंट पे लाई कर रहा है। तो अगर इसको कहीं इधर उधर से फोर्स लगेगी भी तो उसको काउंटर बैलेंस करने के लिए कोई दूसरा पार्टिकल वहां पे जरूर प्रेजेंट होगा जो उसका इफेक्ट खत्म कर देगा। तो इट मीन्स अब ये हमारे पास कैसे एक्ट कर रहा है, कंप्लीटली शेल की तरह एक्ट कर रहा है, और शेल के अंदर जो ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी होती है वो जीरो होती है। ये हम सेम इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पढ़ते हैं क्लास ट्वेल्व में कि हमारे पास अगर कोई एक बॉडी है, अगर कोई एक शेल है, तो शेल के अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी होगी वो कितनी होगी, जीरो होगी, क्योंकि चार्ज उसके सरफेस पे लाई कर रहा है। तो यहाँ पे हमारे पास हमने कंसिडर किया कि हमारे पास ये अर्थ है जिसका रेडियस are है, मास एम है। उसके बाद हमने एक पॉइंट लिया, हमने बोला कि बी पॉइंट पे हमें gravity फाइंड करनी है कि कितनी चेंज होने वाली है, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक आते हुए acceleration due to gravity में कितना चेंज आएगा। तो यहाँ से यहाँ तक जो हमने depth ली वो कितनी ली, डी, खुदाई की कितना ले लिया, डी। वहां एक ऑब्जेक्ट रख दिया जिसका मास है स्मॉल एम। अब क्योंकि इसका भी मास है, इसका भी कुछ मास है, हमने उस मास को बोल दिया कि मान लो ये वाला जो पोर्शन है उसका मास कितना है, एम डैश। तो मान लो उसका जो पोर्शन है उसका मास कितना हो गया, एम डैश। तो मीन्स ये हमारे पास एक रिलेशन देगा। यहां से हमारे पास जो जी डैश है वो कितना आएगा, G M dash upon R square. अब ये आर कौन सा है, ये आर है इन दोनों के बीच का distance, capital mass M, M dash और स्मॉल मास एम के बीच का डिस्टेंस कितना लिया है हमने। अगर ये आर था, ये depth उसमें से खुदाई करके डी डिस्टेंस निकाल दिया तो कितना रह जाएगा, R minus D. Consider की earth to be a spherical body of mass M and radius R. हमने बोला यहाँ पे gravity हमें पता है acceleration due to gravity कितनी होती है, G M by R square होती है। डन। अब ये जी डैश निकालनी है again in terms of this R, ताकि हम दोनों के बीच में रिलेशन फाइंड कर सके, जिससे हमें ये पता चल सके कि जो gravity है, जो acceleration due to gravity है वो कितनी चेंज हो रही है। तो हमने यहाँ पे एक मास रखा स्मॉल मास एम, दोनों के बीच में फोर्स लग रही है ग्रेविटेशनल फोर्स नंबर वन, ये वाली। सेकेंड हमारे पास जो अर्थ है वो उसको अपनी तरफ खींचेगी किस फोर्स से, equivalent to the weight of the object. तो वो जो फोर्स ऑफ gravity है यूजिंग न्यूटन सेकेंड लॉ किसके इक्वल आ जाती है, M G dash. G dash is the acceleration due to gravity. तो यहाँ पे जी डैश कितना आ गया, G M dash upon R square. G dash कितना आया हमारे पास, जी डैश आएगा small G dash is G M upon small R का स्क्वायर। मास कौन सा है, अब ये वाला मास है, क्योंकि हम इतना पोर्शन कंसिडर कर रहे हैं, हम ये वाली स्फेरिकल बॉडी कंसिडर कर रहे हैं। अब हमारे पास ये एक सॉलिड स्फीयर की तरह एक्ट कर रहा है, तो मीन्स ये एक स्फीयर है इसके और इसके बीच में डिस्टेंस है आर माइनस डी, तो हम ले सकते हैं ये जो आर स्क्वायर है ये हमारे पास कितना बन जाएगा, आर माइनस डी का होल स्क्वायर बन जाएगा। अब नेक्स्ट है कि हमारे पास जो डेंसिटी है, क्योंकि जो बॉडी है हमारे पास उसकी जो डेंसिटी है वो क्या होगी, थ्रू आउट यूनिफॉर्म होने वाली है। तो हमने एवरेज डेंसिटी ले ली, कितनी ले ली, रो। अब हमें ये जो रिलेशन निकालना है वो किसकी टर्म्स में निकालना है, डेंसिटी की टर्म्स में निकालना है। तो हमें एक चीज पता है, density is mass upon volume, density is mass upon volume, mass can be written as density into volume. Volume अगर मैं सिर्फ स्फीयर की बात करूं तो four by three pi r cube rho होता है, ये जनरली निकाला है, four by three pi r cube rho है। अब अगर हम ये mass ले रहे हैं, हम उसको g की वैल्यू में पुट कर दें, G M upon R square होती है हमारे पास, G M upon R square होती है, तो g की वैल्यू कितनी चेंज होगी, g by r square four by three pi r cube rho, मतलब m की जगह, m की जगह हमने ये वैल्यू पुट कर दी जो हमने यहाँ से निकाली। mass निकाला in terms of density, mass निकाला in terms of density, density is mass upon volume, mass is density into volume, density into volume put किया। अब कहाँ पुट कर रहे हैं, दो तरह की acceleration due to gravity ली है हमने, एक पॉइंट ए पे जो Earth का सरफेस था G M upon R square, वहां उस m की जगह हमने वैल्यू पुट की इन टर्म्स ऑफ डेंसिटी, तो g कितना आ गया, four by three pi g r rho, ये जनरली आ गया हमारे पास इसकी टर्म्स में। अब हम बात कर रहे हैं कि अगर हमें निकालना है पॉइंट बी पे, तो पॉइंट बी पे हमारे पास कितना होगा, पॉइंट बी के लिए जो हमारा स्मॉल आर है that is equal to r minus d. Distance vary हुआ, डिस्टेंस वेरी हुआ, तो वो जो डिस्टेंस वेरी हुआ हमारे पास, इन दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना है, आर माइनस डी है। तो हम लगाते हैं जी डैश पे, जी डैश कितनी होगी, G M dash upon R minus D का होल स्क्वायर। जैसे ये फॉर्मूला है G M upon R square, तो हमारे पास ये कितना आ जाएगा, G M dash upon R minus D का होल स्क्वायर बन जाएगा। अब फिर से एम डैश, एम डैश कौन सा था, इस वाले पोर्शन का mass, क्योंकि इसका तो इफेक्ट, नेट इफेक्ट जीरो हो चुका है, वो तो इस पे कोई फोर्स नहीं लगा रहा, बट इसकी वजह से लग रही है, तो वो हमारे पास कितना आया, M dash four by three pi r minus D का होल क्यूब इंटू रो। जैसे यहाँ था आर क्यूब, आर क्यूब की जगह आ गया आर माइनस डी का होल क्यूब। वैल्यू पुट की तो जी डैश कितना है, four by three pi g r minus d rho. तो अगर हम देखें ये आर माइनस डी हमारा क्या है, स्मॉल आर बोला हमने इसको, आर माइनस डी कितना है, स्मॉल आर, तो क्या हम यहाँ से एक रिलेशन ले सकते हैं, g dash is directly proportional to r. Earth के सरफेस के अंदर हमारे पास acceleration due to gravity कैसे वेरी कर रही है, it is directly proportional to the distance. यहां से यहां तक डिस्टेंस बढ़ेगा, acceleration due to gravity बढ़ेगी।
यहां से यहां तक डिस्टेंस बढ़ा, acceleration due to gravity बढ़ी। उसके बाद जब ये यहाँ पे आ गई, फिर ये हमारे पास कितनी होने वाली है अर्थ के सरफेस पे आके? मैक्सिमम। मैक्सिमम पहले तो इंक्रीज होती जाएगी, इंक्रीज होती जाएगी, अर्थ के सरफेस पे आएगी तो हमारे पास क्या हो रही है? acceleration due to gravity कैसे हो रही है? विद डिस्टेंस इंक्रीज हो रही है। नेक्स्ट चलते हैं अब हमारे पास, एक हमारे पास जी डैश की वैल्यू आई, एक जी की आई थी इन टर्म्स ऑफ रो, एक जी डैश की आई थी और एक जी की आई थी इन टर्म्स ऑफ रो। दोनों को डिवाइड किया, डिवाइड के बाद तो बहुत सिंपल है, four by three pi g cut गया, रो से रो कट गया, R minus D upon R रह गया। अब आर को अगर दोनों के नीचे लिख दें तो क्या बन जाएगा? One minus D upon R. तो मीन्स हमारे पास जी डैश अपॉन जी कितना आ गया? One minus D upon R. G dash is one minus D upon R into g. मतलब acceleration due to gravity क्या करती है? Depth के साथ क्या करेगी? डिक्रीज करेगी। Depth के साथ क्या करने वाली है वो आगे हमारे पास डिक्रीज करेगी वैल्यू। तो फिर से अगर हम बोलें gravity माइंस में कितनी होती है, वो कम होती है as compare to the surface of the earth. Surface of earth पे तो मैक्सिमम वैल्यू। तो अब यहां से हमने क्या सीखा, इनसाइड की gravity की वैल्यू कितनी थी, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर। जैसे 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 डिस्टेंस बढ़ रहा है acceleration due to gravity increase कर रही है। फिर हमने बोला जब सरफेस पे आ जाएगी तो हमारे पास क्या हो जाएगी, मैक्सिमम हो जाएगी। अब अगर आउटसाइड देखना चाहें तो आउटसाइड के लिए क्या होगा, g dash is inversely proportional to small r का स्क्वायर। मतलब डिस्टेंस बढ़ेगा तो gravity क्या होगी, डिक्रीज। डिस्टेंस बढ़ेगा तो gravity क्या होगी, डिक्रीज। हाइट के साथ भी डिक्रीज होती है, Depth के साथ भी डिक्रीज होती है। तो यहाँ पे हमने बोला इनसाइड हमारे पास क्या थी, inside it is directly proportional to R. तो अगर हमें acceleration due to gravity versus R का रिलेशन प्रूव करना है, ग्राफिकली उसको दिखाना है, ये चीज हम ग्राफ्स में बहुत ज्यादा दिखाते हैं, अभी भी दिखाएंगे, इधर in terms of acceleration due to gravity और, अ, इलेक्ट्रिक, अ, ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी हो या हमारे पास ग्रेविटेशनल पोटेंशियल हो, शेल के लिए, सॉलिड स्फीयर के लिए। सिमिलरली हम करते हैं क्लास 12 में इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में, वहां पे भी सेम चीजें हमारे पास ग्राफिकली रिपीट करती हैं। तो हम इसको ग्राफ में कैसे प्लॉट कर सकते हैं, variation of g with r, अंदर जो जी की वैल्यू है वो क्या कर रही है, इंक्रीज कर रही है with increase in distance, directly proportional. हमने क्या देखा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का ग्राफ, तीन तरह के ग्राफ, डायरेक्टली मींस दो चीजें, linear relationship, straight line. Inversely मतलब हमारे पास थोड़ा सा गैप रखना है, यहाँ कम कर दो लेकिन ये ज्यादा कर दो। इनवर्सली का स्क्वायर, इनवर्सली का स्क्वायर मतलब दो चीजें आपस में वेरी करती हैं तो ये आ जाएगा ऐसे, यहाँ थोड़ा गैप ज्यादा होगा और ये हमारे पास inversely proportional to the square of the distance.
ऐसे। तो सेम चीज इनसाइड, ये पोर्शन हमें क्या बता रहा है, इनसाइड बता रहा है, when small r is less than the radius of the earth, तो क्या आ जाएगा, directly proportional. When small r is equivalent to the radius, constant हो गई यहाँ पे वैल्यू कितनी होती है, G M upon capital R का स्क्वायर, क्योंकि रेडियस तो फिक्स है। नेक्स्ट आउटसाइड, जब स्मॉल आर जो है वो बड़ा हो गया रेडियस से, तो inversely proportional to the square of the distance. तो ये वाला ग्राफ, ये वाला ग्राफ, तो ये वेरिएशन है हमारे पास acceleration due to gravity with distance. हमने क्या किया, हमने बोला earth, radius r, mass m, यहाँ पे acceleration due to gravity G M by R square, एक खुदाई करके पॉइंट ले लिया बी, उस पर हमने बोला हमने एक mass रखा है एम, तो ये फोर्स एक्सपीरियंस करेगा इसकी वजह से, वो फोर्स कितनी होगी, एम जी डैश। दोनों का mass है, दोनों के बीच में फोर्स लगेगी, बट हमने बोला mass तो एम इस कंप्लीट बॉडी का था, इसका तो हमने चेंज किया, हमारे पास कम रह गया, कितना हो जाएगा एम डैश। तो दोनों के बीच में फोर्स लग रही है G M dash M upon R square, M dash M से एम कैंसिल, जी डैश कितना रह गया, G M dash upon R square. तो ये हमारे पास एक वैल्यू आ गई G M dash upon R square. अब हमने बोला हम इस mass को कन्वर्ट कर सकते हैं, इसको लिख सकते हैं in terms of density. Average density ली है इसकी हमने, कितनी है, रो। तो यूनिफॉर्म के लिए हमारे पास एवरेज डेंसिटी कितनी हो गई, रो हो गई। अब हमने बोला यहाँ पे कि हम एक्सप्रेशन यूज कर रहे हैं, density is mass upon volume, mass is volume into density. तो जी कितना हो जाएगा, four by three pi g R rho. Similarly हम लिख सकते हैं four by three pi g R minus d rho. R minus d मेरा क्या है, स्मॉल आर डिस्टेंस। तो अंदर जी डैश कैसी वेरी कर रहा है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर। ये एक इक्वेशन बन गई, ये दूसरी इक्वेशन बन गई, दोनों को आपस में डिवाइड किया, कितना रह गया R minus d upon rho, one minus d upon R, g dash is one minus d upon R into g. तो क्या हम बोल सकते हैं acceleration due to gravity क्या कर रही है, डिक्रीज कर रही है विद depth. अब इसी चीज का हमारे पास फ्रैक्शनल चेंज, तो वो कैसे लिखा जाएगा, पहले तो g dash is g minus g d upon R, इस जी को दोनों से अलग अलग मल्टीप्लाई कर लिया। अब जी, जी डैश इधर और जी डी अपॉन आर इधर, तो जी माइनस जी डैश मतलब जी डैश उधर गया, जी डी अपॉन आर हो गया। So acceleration due to gravity g है, ये पहले वाली बड़ी दूसरे वाली छोटी, आंसर इज पॉजिटिव, तो डिक्रीज हो रही है। अगर हम इस जी को नीचे ले आए, ये बन जाएगा हमारे पास change in g to original value of g, change in g to original value of g किसके इक्वल है, डी अपॉन आर के इक्वल। ये क्या है, fractional change. Change in one quantity to original value of that quantity is fractional change. अगर आप इंटू हंड्रेड कर दो, इंटू हंड्रेड कर दो, तो वो क्या बन जाएगा, परसेंटेज चेंज इन जी। क्या बन जाएगा, परसेंटेज चेंज इन जी।
तो ये यहाँ से हम दिखा रहे हैं जो acceleration due to gravity है वो डिक्रीज करती है depth के साथ। क्या रिलेशन है, फ्रैक्शनल चेंज इन जी कितना है और परसेंटेज चेंज इन जी कितना है। नेक्स्ट इसके बाद हमारे पास एक केस है कि अगर हम center of the Earth पे निकालना चाहें तो डी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, that will be equal to the radius of the Earth. Depth जो है वो हमारे पास कितनी होने वाली है, radius of the Earth के इक्वल होगी। अगर हम ये यहाँ पुट कर दें R minus D upon R, तो ये फैक्टर तो जीरो हो गया, जी डैश जीरो हो गया। तो weight खाली एम मल्टीप्लाई कर दो, weight at the center of the Earth कितना हो जाएगा, जीरो। सेंटर पे weight जीरो, mass तो जीरो नहीं होता, mass तो चेंज नहीं होता, weight चेंज होता है, तो एम जी डैश कितना आ गया, जीरो। बाय।